Hello friends, welcome to the Ambedkar Shiksha. Uh, before this we have discussed part 1 to 4 20 questions of the 2016 of the SSB history. SSB history का जो बीस सवाल है हम लोगों ने पार्ट वन से फोर तक डिस्कस किया है। आज इस पार्ट फाइव में ये जो पचास सवाल है तो इसको हम डिस्कशन करेंगे विथ आंसर एनालिसिस, आंसर के एनालिसिस के साथ। आप लोग को पेशेंस रखना होगा और पढ़ना होगा। I think it will be help for everyone, helpful for the everyone. ये हेल्पफुल होगा सबके लिए और आप लोग सब समझ पाएंगे और ये आपका एग्ज़ाम के काम में आएगा। So this is most important for all of you. तो पहला सवाल क्या है, what did the phrase Eastern question indicate. तो ईस्टर्न क्वेश्चन कहाँ से उठता है, मतलब कौन से जो टर्म है ए बी सी डी में जो टर्म दिया हुआ है, crisis in China, crisis in Russia, crisis in Turkey, crisis in Greece, जो चार आ, जो दिया हुआ है सवाल एमसीक्यू में दिया हुआ है ऑप्शन, तो उसमें चार में से कौन सा टर्म जो है ईस्टर्न क्वेश्चन को बताता है। आंसर आपका जाएगा सी। तो in diplomatic history the Eastern question was the issue of the political and the economic instability in the Ottoman Empire from the late eighteen to twenty century. तो ये हम लोग देखते हैं डिप्लोमेट हिस्ट्री का ईस्टर्न क्वेश्चन जब इशू आता है, पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी देखा देखने को मिलता है ओटोमन एम्पायर में एटीन से ट्वेंटी सेंचुरी के अंदर, उसको हम क्या बोलते हैं, क्राइसिस इन तुर्की में होता है वो। सो सेकंड क्वेश्चन में आएंगे हम, बाईस नंबर वाले जो क्वेश्चन है, तो uh, इसमें क्या है देखेंगे हम लोग। Who wrote the economic and the philosophical manuscript. तो मनुस्क्रिप्ट क्या हमको पता है, तो इसको किसने लिखा था। आंसर हो जाएगा आपका ए। ये में क्या लिखा है, the book the economic and the philosophical manuscripts was written by Karl Marx. Karl Marx ने लिखा था। It is a series of notes written written between April and August 1844 by Karl Marx, public published posthumously in 1932। जब वो मर गए थे, पोस्टुमसली तो uh, बोलते हैं मरणोत्तर, जो मर मरने के बाद 1844 में उनका एक जो बुक है the economic and the philosophical manuscript वो पब्लिश किया गया था। किसका, कार्ल मार्क्स था। तो अभी आ गया हेगल। हेगल कौन थे? Hegel's main work was the elements of the philosophy of right first publish in 1821। उनका जो वर्क है elements of the philosophy of right, तो उसको क्या हुआ था 1821 में वो पब्लिश हुआ था। तो आपका सी ऑप्शन में क्या था, ट्रॉट्स्की। ट्रॉट्स्की क्या किया था उन्होंने, लेव डेविडियस ब्रोस्टेन इसको बोला गया, better known as Leon Trotsky was a Russian revolutionary politician and the political theorist. ये रशिया के क्या है, मतलब पॉलिटिकल पॉलिटिशियन है, रिवोल्यूशनरी है और पॉलिटिकल थ्योरिस्ट हैं। He was a central figure in the establishment of Soviet Russia and the Soviet Union. तो ये ट्रॉट्स्की भी आप लोग को याद रखना होगा, this is also most important. तो आपका नेक्स्ट क्या बताया गया है, नेक्स्ट ऑप्शन डी में आपका दिया गया है लेनिन। लेनिन कौन थे? लेनिन सबको पता होगा, व्लादिमीर लेनिन जो थे, better known as Vladimir Lenin was a Russian lawyer, revolutionary, political and political theorist. तो लेनिन का भी बहुत नाम है उस टाइम पे, 1870 से लेके 1924 तक उन्होंने उनका जो टर्म था। फिर क्या आया 23, 23 नंबर क्वेश्चन में आप लोगों को क्या दिया गया है, Which event was the immediate cause of the outbreak of the First World War in 1914? 1914 में जो वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके लिए सबसे जो अच्छा कॉजेस है वो क्या था? सबसे इमीडिएट जो कॉजेस था वो आप लोग का जो इमीडिएट कॉजेस था वो क्या था वो हम देखेंगे। तो आपका चार ऑप्शन है इसमें, आप लोगों का चार ऑप्शन है, the the Sarajevo incident, formation of the triple alliance, formation of the triple entente, unification of Germany. तो आपका आंसर ये हो जाएगा, the assassination of Archduke Franz Ferdinand is considered one of the key events that led to World War One. हम सबको पता है इमीडिएट कॉजेस में, अ, जो हम लोग ने देखा कि, अ, जो आर्कड्यूक फर्डिनांड का जो मर्डर हो जाता है, एक 19 ईयर का बच्चा जो स्टूडेंट है वो मार देता है, वो सबसे ज़्यादा क्या होता है, इमीडिएट कॉज होता है। तो फिर क्या आ गया 24, 24 में आपको आंसर क्या आ गया, मतलब कुछ सवाल क्या दिया गया है, which treaty was signed with Turkey after the First World War. First World War के बाद कौन सा ट्रीटी जो है वो टर्की के साथ, साथ क्या था, साइन किया गया था। This is also most important. देखो आपके इधर का ट्रीटी ऑफ सेंट जर्मन ये भी इंपॉर्टेंट है, ट्रीटी ऑफ सेवर्स ये भी इंपॉर्टेंट है, ट्रीटी ऑफ न्यूली ये भी इंपॉर्टेंट है, ट्रीटी ऑफ ट्रायनन, ये सब क्या हुआ था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो हुआ था साइन हुआ था। तो इसको आप लोग को देखना होगा। तो आंसर हो जाएगा आपका B, the treaty of Sevres was a 1920 treaty signed between the allies of World War One and the Ottoman Empire. Ottoman Empire और अलाइज के अंदर ही क्या हुआ था, साइन हुआ था। आपको याद रखना है अलाइज पावर को याद रखना है, सेंट्रल पावर को याद रखना है फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, फिर आप लोग समझ पाएंगे। The treaty ceded large parts of the Ottoman territory to France, the United Kingdom, Greece and Italy, as well as creating large occupation zones within the Ottoman Empire. तो इसको क्या हुआ था, ये ट्रीटी में जो मतलब, अ, टर्म एंड कंडीशन था, large part of the Ottoman territory to France, मतलब बहुत सारा बड़ा जो टेरिटोरी है उसको फ्रांस को दिया गया था, to the United Kingdom, Greece, Italy as well as creating large occupation zones with the Ottoman Empire. तो इसका इकोनॉमिक जोन को मतलब ले गया था इसमें। तो हम देखेंगे नेक्स्ट क्या है आप लोग का, this is also most important. तो आपका, अ, नेक्स्ट दिया था ट्रीटी ऑफ सेंट जर्मेन, आपका ऑप्शन ए में दिया गया है। तो, अ, वाज साइंड ऑन 10 सितंबर 1919, 1919 में साइन किया गया था। तो आ गया treaty of Neuilly was signed on 27 November 1990 at Neuilly sur Seine France, ये भी फ्रांस में हुआ था। तो हम देखेंगे डी में क्या है, Paris peace conference was signed in the Grand Trianon Chateau in the Versailles on 4 June 1920। ये वर्साइल्स में 4 जून 1920 में पेरिस, पेरिस कॉन्फ्रेंस में हुआ था, ट्रायनॉन ट्रीटी जो हम बोलते हैं। It formally ended World War One between the most of the allies of World War One. तो ये क्या होता है, जो आप लोग का ऑप्शन डी में आप लोग का दिया गया ट्रीटी ऑफ ट्रायनॉन 1920, ये ट्रीटी क्या करता है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर को क्या करता है, एंड करता है। This is also most important.
Who introduce the new economic policy, हम लोग समझेंगे न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी सबसे पहले मतलब कि किसने मतलब क्या किया था, मतलब इंट्रोड्यूस किया था। तो आपका ऑप्शन, चार ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन बी आएगा। बी में क्या लिखा हुआ है, V Lenin. The new economic policy introduced by Lenin at the tenth party Congress in March 1921 represented a major departure from the party previous approach to, uh, running the country. तो कंट्री को चलाने के लिए जो लेनिन थे, जोसेफ, सॉरी, भी लेनिन, तो उन्होंने क्या किया था, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी पहले बार उन्होंने क्या किया था, इंट्रोड्यूस किया था। ये दुनिया का पहला मतलब इकोनॉमिक पॉलिसी था जो अभी हमारा इंडिया भी इसको अडॉप्ट कर रहा है। तो आपका नेक्स्ट क्या है, Joseph Stalin. Five year plans to transform the agrarian Soviet economy into a industrial economy. Five year plan हम लोग का भी है इंडिया फाइव ईयर प्लान। तो फाइव ईयर प्लान को सबसे पहले किसने मतलब किया था, जोसेफ स्टालिन ने, याद रखिएगा, ये भी बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर आपका आंसर दिया गया है, मतलब ऑप्शन है, सी। सी में क्या दिया गया है, बुल, बुल्गानिन। बुल्गानिन कौन है, was the premier of the Soviet Union from 1955 to 1958। तो सोवियत यूनियन के प्रीमियर थे मतलब 1955 से लेकर 1958 तक। तो और क्या देगा, विल्सन। विल्सन आपका ऑप्शन डी है। Wilson first came to India on November 28 1859 and he introduced first budget of India in 1860. This is also most important for the Indian history and also world history. Wilson जब इंडिया को पहली बार आए थे कब, 1859 में, उन्होंने पहली बार इंडिया का बजट फिक्स किया था 1860 में। This is also most important. देखेंगे नेक्स्ट क्या दिया हुआ है। When was the Pact of Paris signed, जो पैक्ट ऑफ पेरिस है वो कब साइन हुआ था? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा क्या, बी ऑप्शन हो जाएगा, द केलॉग ब्रियांट पैक्ट जो बोला जाता है, और, और द पैक्ट ऑफ पेरिस। याद रखिएगा केलॉग ब्रियांट पैक्ट और पैक्ट ऑफ पेरिस के एक ही है, उसका नाम दो दिया गया है। Officially the general treaty of renunciation of war as an instrument of national policy is 1928 international agreement on peace which signatory states promised not to use war to resolve dispute or conflicts whatever nature of whatever origin they may be which may arise among them. The pact was signed by Germany, France and United States on 27 August 1928. देखो पहली बात है कि जो केलॉग ब्रियन पैक्ट है वो क्या हुआ था 1927 से मतलब उसका, जो, मतलब डिस्कशन हुआ था उसके बारे में, लेकिन 1928 में उसको लागू किया गया। इसमें बताया गया कि जो भी वेपन्स है, जो भी वार का आप लोग यूज कर रहे हो, जो भी मतलब जैसे कि नावल पावर, तो उसको आप लोग यूज़ नहीं कर पाओगे। ये ट्रीटी किसके किसके अंदर साइन साइन हुआ था, जर्मनी, फ्रांस और यूनाइटेड स्टेट के अंदर, क्योंकि उस टाइम में ये सब क्या थे, नावल पावर थे। तो फिर क्या है 27, which of the following organisation was set up in Hague in 1922 by the covenant of the League of Nations. तो सबसे बड़ा कौन सा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या हुआ था, सेटअप हुआ था हग पर, और क्या हुआ था 1922 में by the covenant of the League of Nation, League of Nation के अंडर में। तो देखेंगे ये भी, इसका भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आपका option number A, Permanent Court of International Justice. The Permanent Court of International Justice, often called the World Court, exist from 1922 to 1946. It was an international court attached to the League of Nations created in 1920. 1920 में सबसे पहले क्या हुआ था, मतलब, अ, बनाया गया था, तो अटैच हुआ था किसके साथ, अम, लीग ऑफ नेशन के साथ। इसका आंसर हो जाएगा Permanent Court of International Justice. फिर आप देखेंगे ऑप्शन बी का जो दिया गया है आपको इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। आप सबको पता होगा International Labour Organization is the most important organisation for the ever, uh, for the every labour. तो इसमें क्या बताया गया, the International Labour Organization is a United Nations agency that sets international standards related to work and promotes social and economic justice. तो क्या होता है, जो लेबर जो काम करते हैं उनको सोशल और इकोनॉमिकल जस्टिस देने के लिए आईएलओ यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन खोला गया था। फिर क्या, it was establish in 1990 by the Treaty of Versailles. Treaty of Versailles के, अ, द्वारा आईएलओ जो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है इसको एस्टेब्लिश किया गया था। ये भी आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग को देखना होगा और पढ़ना भी होगा। तो फिर आपका स-, अ, आ गया 28 number question. This is also most important. Hitler के बारे में देखते हैं क्या दिया गया है। Which party was led by Hitler? Hitler के द्वारा कौन से पार्टी लेड किया जाता था? तो this is also most important, आपको याद रखना होगा। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका, इसका ऑप्शन क्या आएगा, ऑप्शन बी आएगा। तो Nazi party officially the National Socialist German Workers Party. तो एन एस डी ए पी इसको बोला जाता है क्या, National Socialist German Worker Party. तो was a far right political party. इसे क्या बोला जाता है, in Germany active between 1920 and 1945 that created and supported the ideology of Nazism. तो नेशनलिस्ट एंड सोशलिस्ट पार्टी क्या था, सबसे पहले कौन पार्टी था, मतलब, अ, हिटलर के द्वारा लीड किया गया था। तो आपका, अ, आ गया, अ, फिर देखेंगे उनतीस नंबर। उनतीस नंबर में क्या दिया गया है, 29 में, when did the Spanish civil war begin? Spanish का जो सिविल वार है वो कब बिगिन किया गया था? The Spanish Civil War was a civil war in Spain fought from 1936 to 1939 between the Republicans and nationalist. देखो अभी रिपब्लिकन्स और नेशनलिस्ट क्या थे, दो ग्रुप थे, दो पॉलिटिकल ग्रुप थे जिसके अंदर क्या हुआ था, लड़ाई हुआ था। तो वो कब हुआ था, 1936 से लेकर 1939 के अंदर हुआ था, द स्पेनिश सिविल वार जो हुआ था। इसके यानी हमारा आंसर क्या हो जाएगा, 1936, ऑप्शन नंबर सी। तो फिर क्या आ गया 30 number, which European state was occupied by Germany in March 1939? कौन से यूरोपियन स्टेट को जर्मनी ने मार्च 1939 में ऑक्यूपाई किया था? तो आपका ऑप्शन हो जाएगा क्या, चेकोस्लोवाकिया। तो, अ, देखेंगे इसमें on 15 March 1939 German troops marched into Czechoslovakia, they took over Bohemia and establish a protectorate over Slovakia. तो सबसे पहले क्या होता, 15 मार्च को 1939 में जर्मन ट्रूप, ट्रूप ने क्या किया था, चेकोस्लोवाकिया को अपना मतलब मार्च किया था, वो मतलब उसको अपने अंडर में ले लिया। They took over the Bohemia ले गए थे वो लोग। और क्या establish a protectorate over Slovakia, एक, अ, प्रोटेक्टिव, अ, गार्ड रखे थे उन्होंने कि स्लोवाकिया को बचाने के लिए, मतलब अपने अंडर में रखने के लिए।
फिर आप लोग का आ जाएगा थर्टी वन नंबर, देखेंगे ये भी आप लोग का बहुत इंपॉर्टेंट है। Which leader was a proponent of the policy of appeasement? कौन से लीडर कहते हैं अपीजमेंट? अपीजमेंट मतलब हम जो बोलते हैं महाभियोग, महाभियोग मतलब जिसका कोई गलतियाँ होता है, जो कोई मतलब क्या करते हैं, मतलब, अ, संविधान, देश का संविधान को अगर कोई मतलब क्या करता है, मतलब तोड़ता है या देश के कानून को कोई तोड़ता है, उसके बारे में बताया। कौन से लीडर ऐसे थे जिन्होंने क्या किया था, proponent of the policy of appeasement, appeasement को पॉलिसी को निकाला था उन्होंने। तो चैम्बरलिन, रूजवेल्ट, मुसोलिन, डाला डायर देखेंगे आप, आपका आंसर क्या हो जाएगा, आ, A number. Neville Chamberlain who persuaded a policy of appeasement and rearmament. Chamberlain's reputation for appeasement rest in large measures on his negotiations with Hitler over Czechoslovakia in 1938. ना इसको अगर आपका सवाल आए तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A. Option number में चैम्बरलेन जो किए थे, परसुएट किए थे पहली बार पॉलिसी ऑफ अपीजमेंट को। This is also most important. आपका क्या गया option number B. Option number B में आप लोग का दिया रूजवेल्ट। रूजवेल्ट कौन है आपको पता होगा, Franklin Delano D Roosevelt who served as the thirty second president of the United States from 1933 to until his death in 1945। जो हमारे रूजवेल्ट थे, फ्रैंकलिन डी रूजवेल्ट, वो कौन थे, थर्टी सेकंड प्रेसिडेंट थे यूनाइटेड स्टेट्स के, जिन्होंने 1933 तक मतलब क्या किया था, मतलब, अ, उन्होंने सर्व किया था, सॉरी स्टार्ट किया था सर्व करना, और उनके डेट तक 1945 तक। तो ऑप्शन सी में लिखा है Mussolini as a dictator of Italy and principal founder of fascism. Fascism का प्रिंसिपल फाउंडर कौन था, मुसोलिन था, आपको पता होगा। और क्या Daladier was a French radical socialist politician and the prime minister of France, याद रखिएगा, this is also most important. अभी आ गया आप लोगों का क्या option number, sorry, question number thirty two, how many members form the security council. Security council जो बनता है तो कितने मेंबर को लेकर बनता है, तो this is also most important. The security council has fifteen members. Security council में क्या होता है, पंद्रह जन मेंबर रहते हैं, पाँच जन रहते हैं परमानेंट मेंबर, और जो दस जन रहते हैं वो क्या रहते हैं, वो नॉन परमानेंट मेंबर रहते हैं। तो दस जो पाँच जन अभी हैं उनको क्या बोला जाएगा, मतलब देखते हैं हम लोग, five permanent members with veto power, China, France, Russia, Federation, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, United States of America, ये पाँच जन हैं। तो और क्या दस नंबर, दस जन में जो क्या है उनको क्या बोला जाता है, the ten non permanent members, five of which are elected each year by the General Assembly for a two year term. दो ईयर के टर्म में वो दस नॉन परमानेंट मेंबर को क्या होता है, चूज किया जाता है। फिर क्या आया thirty three, which body in the United Nation Organization was responsible for the trust territory. तो कौन सा मतलब जो बॉडी है यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का जो बॉडी है वो क्या करता है, responsible for the trust territory, trust territory का रिस्पॉन्सिबल है। इसका हो जाएगा क्या, मतलब ट्रस्ट आप लोग को पता होगा, ट्रस्ट मतलब जैसे बोलते हैं ट्रस्ट क्या होता है, हाँ, तो उसका ऑप्शन हो जाएगा क्या, trusteeship council. Trusteeship council option B में क्या है, the United Nation Trusteeship Council was responsible for the trust territories. Trust territory का क्या है, रिस्पॉन्सिबल है।
It was established to help ensure that trust territories were administered in the best interest of their inhabitants and of the international peace and security. International peace and security को और वहाँ के जो ट्रस्ट टेरिटरी में जो लोग रहते हैं उनको चलाने के लिए तो क्या हुआ था, ट्रस्टीशिप काउंसिल को निकाला गया था। This is also most important, आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन ए में दिया गया सिक्योरिटी काउंसिल। सिक्योरिटी काउंसिल क्या है? ये भी यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का पार्ट है, मतलब एक ऑर्गान है। तो maintenance of international peace and security, security council को maintenance of, uh, international peace and security के लिए काम दिया गया था। फिर ऑप्शन सी में क्या है, जनरल असेंबली क्या है, to discuss any question relating to international peace and security. जैसे कि अभी हम लोग देखेंगे इंडिया पाकिस्तान का कोई मतलब, अ, पॉलिटिकल डिस्प्यूट होता है, कोई भी मतलब टेरिटोरियल डिस्प्यूट होता है, कुछ भी मतलब झगड़े लगते हैं, इंडिया चाइना हो, इंडिया अमेरिका हो, इसको, इसका जो भी जो, अ, रिजल्ट निकलेगा, इसका कंसिक्वेंस निकलेगा, इसका जो सोल्यूशन निकलेगा वो सिर्फ यूनाइटेड नेशन में निकलेगा और उसको कौन निकालेगा, जनरल असेंबली निकालेगा। तो आ गया option number D, the United Nations Secretariat is one of the six principal organ of the United Nations, the, uh, Secretariat is UN's executive arm. तो क्या आता है, जब भी हम देखते हैं जैसे कि, जैसे कि हमारा इंडिया का थ्री ऑर्गन है, जैसे क्या, अ, बोलते हैं एग्जीक्यूटिव है, जुडिशियरी है, और क्या है मतलब अलग-अलग तरह के ऑर्गन रहते हैं हमारे इंडिया में, तो, अ, सरकार को चलाने के लिए, ठीक है। तो क्या बोलेंगे हम, अ, उसको अभी जो यूनाइटेड नेशन है, यूनाइटेड नेशन का जो सेक्रेटेरिएट है उसको हम क्या बोलेंगे, अ, वो क्या एग्जीक्यूटिव आर्म है उसका। फिर आ गया कि हम लोग का चौंतीस number thirty four, when was the North Atlantic Treaty Organization signed. सबसे पहले जो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी है, जो हम बोलते हैं नाटो, वो कब साइन हुआ था? तो this is also most important, answer आपका ये हो जाएगा, तो फोर्थ अप्रैल 1949 हो जाएगा आप लोग का। तो फिर इसमें क्या बताया गया, Established in the aftermath of World War II, the organization implemented the North Atlantic Treaty signed in Washington DC. कहाँ पे हुआ था? वाशिंगटन डीसी पे हुआ था। कब हुआ था? 4 अप्रैल 1949 में हुआ था। तो फिर आप लोग का आ गया क्या, 35। तो 35 नंबर है, ये भी क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, this is also most important, WhatsApp pact के ऊपर दिया हुआ है। तो क्या है देखेंगे हम इसको, 35 number, thirty who were the signatories of Warsaw Pact of 1955। तो कौन से, अ, मतलब कौन सा, अ, था मतलब कंट्री या कौन सा ऑर्गेनाइजेशन था जो भी सिग्नेटरीज करते थे, मतलब कौन से कौन से कंट्री वार्सा पैक्ट में क्या कहते हैं योगदान किए थे, पार्टिसिपेट किए थे, ठीक है, उसको हम देखेंगे। ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, the Warsaw Pact was a cold war era mutual defence treaty sign on May 14 1955 में हुआ था by the Eastern European nations of the Soviet Union and seven communist Soviet satellite nations of the Albania, Poland and the Czechoslovakia, Hungary, Bulgaria, Romania and the German Democratic Republic. इसको आपको याद रखना होगा। ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा, सेंट्रल एंड ईस्टर्न यूरोप और क्या सोवियत यूनियन, ये सब मिलकर क्या किए थे, नाटो में साइन किए थे। तो फिर क्या आ गया 36 नंबर, थर्टी सिक्स नंबर में who founded the Communist Party of China, कौन सा, कौन थे जो क्या क्या किए थे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना को मतलब फाउंड किए थे। इसका आपका ऑप्शन हो जाएगा क्या, माओ सेदोंग। तो, आ, option number B, in the yearly 1920 Li Dazhao and the Chen Duxiu, two key figures in founding the CPC, Communist Party of China, started making preparations in Beijing and the Shanghai to found a communist political party in China. तो ये सब मिल के क्या किए थे, माओ जेडोंग और कौन, और द चेन, अ, हाँ, चेन दुक्सोई, उन्होंने क्या, दुक्सियो, उन्होंने क्या किया था, चाइना में सीपीसी यानी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना उन्होंने ओपन किया था। तो फिर आपका नेक्स्ट क्या है, thirty seven number, when was the People's Republic of China establish. जो People Republic of China establish हुआ था कब हुआ था, तो हम देखेंगे नाइनटीन, अ, इसमें answer A B C D दिया हुआ है। हाँ, इसका आंसर हो जाएगा आप लोग का बी। बी कैसे हो जाएगा, देखो अभी 1949 दिया हुआ है, the founding of the People's Republic of China was formally proclaimed by Mao Zedong. जो मतलब हम जहाँ हमको पता है रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है, People's Republic of China was मतलब proclaimed by the Mao Zedong and the chairman of the Chinese Communist Party on October 1 1949 at 3 P M in the Tiananmen Square in the Peking, now Beijing the new capital of China. तो बोला गया उन्होंने पहली बार क्या किया था, मतलब, आ, बोला था कि, आ, the People's, uh, Republic of China establish जो हुआ था, उन, उसके बाद हम देखेंगे 1949 में हुआ था। कब हुआ था, उन्होंने डिक्लेयर किया कि हमारा जो बीजिंग है, बीजिंग न्यू कैपिटल बनेगा, कब, 1949 में बना था। और उसके बाद उन्होंने बोला कि जो हमारा People's Republic of China establish किया जाता है, कौन, माओ जेडोंग ने बोला था। तो this is also most important, आप सबको याद रखना है। फिर आया 38 number, who led the occupation of Japan by USA after World War two. तो किसने, अम, ऑक्यूपेशन लेड किया था, कहाँ पे, जापान पे, या, अम, by USA after World War two. USA के जो थे उन्होंने क्या किया था, जापान में, अ, जापान का जो ऑक्यूपेशन था, जापान का जो ट्रेडिंग सिस्टम था, उस पर उन्होंने क्या किया था, हक जमाया था और वहाँ का जो ट्रेडिंग सिस्टम को उन्होंने चलाया था। कौन थे वो, तो आपका आंसर हो जाएगा क्या, Douglas Mac-, Mac-, MacArthur, MacArthur. The occupation was overseen by the US General Douglas MacArthur, who was appointed Supreme Commander for the Allied Powers by the US President Harry S. Truman. Harry S. Truman जब क्या थे, प्रेसिडेंट थे, उन्होंने ही क्या किया था, अपॉइंटेड किया था डगलास मैकआर्थर को क्या करने के लिए, जापान में ऑक्यूपेशन सिस्टम को चलाने के लिए। This is also most important. फिर आ गया क्या आपका, आ, मतलब, आ, 39, what is the zaibatsu. Zaibatsu क्या है, this is also most important. तो आपका चार ऑप्शन दिया गया, इसमें ऑप्शन क्या होगा आपका, Japanese financial and industrial coalition. Japanese का जो फाइनेंशियल इंडस्ट्रियल कोएलिशन है उसको क्या बोला जाता है, जाइबात्सु बोला जाता है।
आपका ऑप्शन ये है Zaibatsu is a Japanese term referring to industrial and financial vertically integrated business and the conglomerates in the Empire of Japan, whose influence and the size allowed control over significant parts of the Japanese economy from the Meiji period until the end of the World War II. World War Two तक इसको यूज किया जाता था क्या इंडस्ट्रियल और फाइनेंशियल कोलिशन को लेकर जाइबात्सु बोला जाता था। फिर आपका चालीस नंबर क्या दिया गया आपका, सॉरी इकचालीस नंबर इसके बाद डायरेक्ट है। इकचालीस नंबर क्या है, which of the following is an important site of Harappan civilization in Gujarat. ये हमारा इंडियन हिस्ट्री पे आ गया सवाल। तो कौन सा इंपॉर्टेंट साइट है जो क्या है मतलब हमारा हड़प्पन सिविलाइजेशन गुजरात का है। आप सबको पता है लोथाल होगा आंसर ऑप्शन नंबर सी जो गुजरात पे है। रूपार है पंजाब में, कोटडीजी है पाकिस्तान में, कालीबंगन है राजस्थान में। This is also most important, you have to remember. और comment बॉक्स में comment कीजिए लो, लोथाल को किसने डिस्कवर किया था। हाँ, तो फिर क्या है forty two, where was the great bath found. Great bath found कहाँ पे हुआ था? हम सबको पता है ग्रेट बैथ कहाँ पे देखने को मिलता है, तो मोहनजोदारो पे हम लोग को देखने को मिलता है, option number A. The the great bath is one of the best known structures among the ruins of the Harappan civilization excavated at Mohenjo-daro in the present day Sindh province of Pakistan. तो हम सबको पता है। और आप लोग अभी comment करेंगे कि मोहनजोदारो को डिस्कवर किसने किया था और कब किया था। फिर क्या है forty three, who did Bali hit refer to Rigvedic period. Bali hit किसने मतलब कि कौन करता था, मतलब बलि जो देता था वो कौन देता था मतलब उस टाइम पे, कहाँ पे, ऋग्वैदिक पीरियड में। तो ये ऑप्शन ये हो जाएगा king. Bali hit is a term that appears in the Rigveda. It refers to the tribute paid by the conquered people to Rajan Rajan in the form of offering a prince of god. The tribute was neither regular nor stipulated and hence can not be called a tax. को जो कहता था क्या होता था मतलब हम लोग it refers to tribute paid by the conquered people to the Rajan. जो भी हार जाते थे जो लोग वो देते थे मतलब हाँ, किसको राजा को आ, जो कहता था बलि हिट देते थे, ऑफरिंग ए प्रिंस और god. The tribute was neither regular और not stipulated. ये रेगुलर नहीं था या कोई मतलब टैक्स भी नहीं था, इसको बोला जाता क्या बलि हिट। ये term that appears in the Rigveda, ये ऋग्वेद में हम लोग को देखने को मिलता है, आप लोग को याद रखना होगा इसको भी। फिर क्या गया forty four, which of the following is a Dharmashastra. तो कौन से इसमें धर्मशास्त्र है, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा क्या डी, मनुस्मृति। आपको पता होगा हिंदू धर्म का एक मतलब शास्त्र है। The correct option is Manusmriti. There are many Dharmashastras like the Yajnavalkya Smriti, Vishnu Smriti, Narad Smriti etcetera. But the most significant of the Smritis is the Manusmriti. Manusmriti contains the code of Hindu law and duties of the various varnas और कास्ट। तो अलग अलग कास्ट को डिवाइड किया था, अलग अलग औरतों के बारे में, हमारे जो वुमेन्स हैं उनके बारे में कुछ गलत बोला था, मतलब इसको बहुत क्रिटिसाइज हो चुका है। हाँ, तो आम्बेडकर के टाइम में मनुस्मृति को जला दिया जाता था, क्योंकि इसमें क्या होता था, कास्ट सिस्टम को, वर्ण सिस्टम को पूरे अलग तरह से दिखाया जाता था। तो this is also most important. ठीक है, फोर्टी फाइव है, हु फाउंडेड जैनिज्म, जैनिज्म को किसने फाउंड किया था? आपका आंसर हो जाएगा ए, ऋषभ देव ने क्या किया था, फाउंड किया था, फाउंडर ऑफ द जैनिज्म। आपको comment बॉक्स में comment करना, comment करना होगा कि ऋषभ देव जो थे, ऋषभ जो थे वो कितने नंबर के तीर्थंकर थे। ठीक है, फिर आपका बी नंबर दिया हुआ है ऑप्शन में अजितानाथ। अजितनाथ कौन थे? Ajitnath was second Tirthankara of the present age, Asvaparni and according to Jainism. तो ये जो अजितनाथ थे ये कौन थे? ये थे हमारे सेकंड तीर्थंकर। हाँ, तो आपका ऑप्शन नंबर सी दिया है Parshvanath was twenty third of twenty four Tirthankara of Jainism. Mahavira जो हमको पता है, तो महावीरा कौन थे? Twenty four Tirthankara of Jainism थे। फिर आपका नेक्स्ट क्या आ गया? नेक्स्ट, नेक्स्ट आ गया हमका forty six number, who preached Ashtangika Marga और the eight fold path. Eight fold path जो है उन्होंने उसको मतलब सबसे पहले मतलब किसने प्रीच किया था, मतलब निकाला था, उसको दिखाया था दुनिया के सामने। तो ऑप्शन नंबर का बी हो जाएगा। The concept of the eight fold path comes in what is considered to be the first sermon delivered by Buddha Siddhartha Gautama after his enlightenment. तो बुद्ध जो थे उन्होंने सबसे पहले क्या किया था, एट फोल्ड पैथ जो है उन्होंने निकाला था, अष्टांगिका मार्ग बोला जाता है उसको। फिर आ गया forty seven number, who wrote Arthashastra. Arthashastra किसने लिखा था? तो हम सबको पता है चाणक्य ने लिखा था। कल्हण क्या लिखा था उसको आप लोगों को आंसर करना होगा इस पर, मतलब comment बॉक्स में। और क्या बाणाभट्ट लिखा था हर्षचरित ने, मनु लिखा था मनुस्मृति ने, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग को। कल्हण इधर मैंने लिखा है, आप लोग को दिया भी है। कल्हण ने क्या किया था, राजन तरंगिणी कश्मीर के बारे में लिखा था। और क्या फोर्टी एट नंबर जो है, who is king was defeated by Chandragupta Maurya. कौन से किंग थे जो चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा क्या हुआ था, डिफीटेड हुए थे? इसका आपका आंसर हो जाएगा A, Dhanananda. Chandragupta Maurya raised an army that eventually conquered the Nanda capital Pataliputra and defeated him. उनको डिफीट किए थे उन्होंने। तो this is also most important. This defeat mark the fall of the Nanda empire and birth of the Mauryan empire. Nanda empire को हटा दिया गया, मतलब वो डिफीट हो गया, उसका डिक्लाइन हो गया। फिर क्या हुआ, birth of the Mauryan empire, Mauryan empire वहीं से शुरू होता है। फिर आपका क्या गया forty nine number question, in which two places minor rock edicts of Ashoka were found. ऐसा कौन से दो जगह हैं जहाँ पे क्या होता है माइनर रॉक एडिक्ट हम लोग को देखने को मिलता है। देखिए ये बहुत आपको क्या है, बहुत मतलब जो क्वेश्चन है आपको घुमा के देता है। एसएसबी क्वेश्चन जो होता है हिस्ट्री लेक्चरर का, वो बहुत घुमा के देता है। आप लोग को ध्यान से देखना है कौन से चीज़ें जो क्या होता है, मतलब आप लोग, आप लोगों का आंसर होगा, कौन सा ऑप्शन आपका आंसर होगा, ये आपको बहुत ध्यान से देखना है, उसके बाद आपको पता चल जाएगा। देखो ऑप्शन डी होगा हम लोग का, क्योंकि बैरट एंड सासाराम क्या है माइनर रॉक एडिक्ट, वहाँ पे सिर्फ आपको माइनर रॉक एडिक्ट देखने को मिलते हैं। गिरनार एंड सोपारा क्या होता है मेजर रॉक एडिक्ट है।
कलसियान एंड द रामपुरबा वहाँ पे मेजर रॉक एडिक्ट देखने को मिलता है। और बैराटन इलाहाबाद, इधर देखो ये थोड़ा आपको कंफ्यूज करेगा, माइनर रॉक एडिक्ट और मेजर रॉक एडिक्ट देखने को मिलता है कहाँ पे, बैराटन और इलाहाबाद पे। तो this is also most important, आप लोग को याद रखना है। पचास नंबर आपका क्या आ गया, which missionary was sent to Kashmir by the third Buddhist council. कौन से कश्मीर को, कौन से मिशनरी को सबसे पहले क्या हुआ था, कश्मीर को भेजा गया था थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल में। देखो ये आपका आंसर हो जाएगा मझंतिका। बी में क्या है, according to the Mahavamsa, Mahavamsa the third Buddhist council met at Pataliputra and deputed a missionary by the name Majjhantika to go to Kashmir and Gandhara. तो सबसे पहले जो हमारा थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था कहाँ पे, पाटलिपुत्र पटना पे हुआ था। उसके बाद उनको क्या किया गया, जो मिशनरी थे, मिशनरी के हिसाब में भेजा गया कहाँ पे, कश्मीर और गांधार पे। किसको, मझंतिका को। This is also most important. तो इक्यावन नंबर में आपको क्या दिया गया है, in which year did Raja Raja the great ascend the Chola throne. सबसे कौन से साल में राजा राजा जो थे चोला एम्पायर के, उन्होंने क्या किया था, मतलब चोला थ्रोन में बैठा थे, राजा बने थे वो, देखेंगे। तो आंसर आपका ये हो जाएगा Raja Raja one. Often described as Raja Raja the great was a Tamil Chola emperor who resigned from 9085 C to 1014 C an iconic figure and regarded as the kings of king. इसको हम किंग्स ऑफ राजा के राजा बोला जाता है। तो आपका आंसर ये हो जाएगा 1014 एडी, आप लोग को याद रखना है। तो आ गया क्या 52 number, 52 number, in which administration do you find Ur and Sabha. कौन सा एडमिनिस्ट्रेशन में आपको ऊर और सभा देखने को मिलता है? ये आपका आंसर नंबर डी हो जाएगा, चोला में, चोला एम्पायर में हम लोग को देखने को मिलता है ऊर और सभा। महासभा एंड और Sabha was assembly in those villages where all the land was owned by Brahman. जहाँ पे क्या होता है, लैंड जो होता है वो ब्राह्मण के द्वारा ओन किया जाता है। Ur was the assemblies of the non Brahman landlords तो चोला एम्पायर। देखो ये आपको याद रखना है। हम सभा और महासभा उसको बोलेंगे जहाँ पे क्या होता है, where all the lands are own by the Brahman, ब्राह्मण ने वो ज़मीन पे मतलब उनका हक रहेगा। और ऊर क्या है, जिस ज़मीन पे नॉन ब्राह्मण, जिसके जो ब्राह्मण नहीं होंगे उनका वहाँ पे राइट्स रहेगा, उसको बोला जाता है ऊर। आपको समझ में आ गया होगा महासभा और सभा क्या है, ब्राह्मण जगह को बोला जाता है। और ऊर क्या है, ऊर जो नॉन ब्राह्मण है, ठीक है, आपको नॉन ब्राह्मण जो जगह को मतलब क्या करता है, लैंडलॉर्ड होते हैं, लैंडलॉर्ड शब्द चुना है, लैंडलॉर्ड जो होते हैं, ठीक है, और उसको बोला जाता है। आप क्या गया fifty three, fifty three number is also most important question आप लोगों के लिए। Fifty three, which Pallava king build the Shore temple at Mahabalipuram. Shore temple कौन से पल्लव किंग थे जिन्होंने महाबलीपुरम में शोर टेम्पल को क्या किया था, बनाया था। तो ये देखेंगे हम, इसका आंसर हो जाएगा D, Narasimha Varman two. Narasimha Varman Popularly known as Rajamalla was a ruler of the Pallava kingdom. इसको नरसिम्हा को क्या बोला जाता है? राजमल्ल भी बोला जाता है, जो क्या है पल्लव किंगडम के एक राजा हैं। Narasimha Varman reigned from 690 AD to 725 AD. तो जो है 690 एडी से लेकर 725 एडी तक इन्होंने शासन किया था। He is credited with the construction of the Chola empire. हमें ये पता चलता है सोर्स से कि नरसिम्हा वर्मन टू जो है वो क्या थे, उन्होंने आ, मतलब महाबलीपुरम में शोर टेम्पल का बनाया था उन्होंने। फिर आपका क्या गया 54, which was the capital of the Gupta empire. Gupta empire का कैपिटल कौन सा था? आपका आंसर हो जाएगा A, Pataliputra. The capital of the Gupta empire was the ancient city of Pataliputra. Gupta empire का मतलब जो कैपिटल था वो क्या होगा? पाटलिपुत्र होगा। The city had previously served as the capital and commanded centre of the mighty Magadha, Nanda and Maurya empire. ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट कैपिटल है कौन? पाटलिपुत्र। ये क्या है, ये जो था ये गुप्ता एम्पायर का एक कैपिटल भी था, इसको आप लोग को याद रखना है। फिर आ गया आपका 55 number, which foreign pilgrim visited India during the reign of Chandragupta. कौन से फॉरेन पिलग्रिम थे जिन्होंने चंद्रगुप्त के मौर्य के टाइम में उन्होंने क्या किया था, मतलब इंडिया को विजिट किया था। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा बी, जो बोला था Fahien. He visited India in the early fifteen century during the reign of Chandragupta two. Chandragupta two के टाइम में उन्होंने क्या किया था, मतलब विजिट किया था। And entered here from the north west and reached Pataliputra. North west दे के पाटलिपुत्र में उन्होंने पहुंचा था। Hiuen Tsang known as the Xuanzang. Hiuen Tsang को क्या बोलते हैं, ऑप्शन ए में दिया गया है, उनको जुआंगजांग भी बोला जाता है। Came during the Harshavardhana period, Harshavardhana के पीरियड में उन्होंने आया था। तो फिर क्या C number, Megasthenes came to India during the Mauryan era around 300 BC. However the exact date of his visit to India and duration of his stay in India not certain. हम मेगास्थनीज आए थे इंडिया को किसके टाइम में, मौर्यन के टाइम में, लेकिन हमको एग्जैक्ट डेट उसको मतलब कोई भी हिस्टोरियन उसको पता कर नहीं पाए। और क्या है D, in A D one thousand seventeen when Mahmud of Ghazni was the ruler, most scholars including Alberuni were taken to Ghazni. Alberuni को मतलब आए थे उधर, गजनी से भागे थे, the capital of the Ghaznavid dynasty, ठीक है। और क्या है 56 number, who wrote Kumar Sambhava. Kumar Sambhava किसने लिखा था, हम सबको पता है, कालिदास ने लिखा था Kumar Sambhava. Option number D, Kumar Sambhavam is an epic poem by Kalidas, Kalidas ने लिखा था। It is widely regarded as finest work of Kalidas as well as the greatest kavya poem in the classic Sanskrit. ये बहुत बड़ा पोएम है क्लासिक संस्कृत का। फिर आ गया 57 number, who destroyed the Turkani Chahalgani. Turkani Chahalgani जो थे मतलब वो क्या है, इसको चालीसा ही बोला जाता है, 40 पावरफुल मतलब तुर्किश नोबल्स जो बोला जाता है, जो मतलब जैसे कि मतलब मिनिस्टर टाइप के रहते हैं, तो कौन किसने मतलब इसको डिस्ट्रॉय किया था, ये आपका आंसर हो जाएगा बी, बलबन ने किया था। Due to growing influence of Turkani Chahalgani और चालीसा, जब इनका चालीस चालीसा का जब पावर बढ़ने लगा तब बलबन सोचा कि उसका पावर कम जाएगा, तो इन द उसने क्या किया, इसको मतलब अबोलिश कर दिया। In the administration Balban abolish Turkani Chahalgani when he came in power in 1266 AD। उसने क्या किया था, चालीसा को हटा दिया था।
तो फिर क्या अट्ठावन नंबर आ गया, 58 number, the Padmini legend is associated with which ruler. आप सबको पता होगा, आपने पता होगा रानी पद्मिनी कौन थी। तो ये इसका आंसर हो जाएगा बी, अलाउद्दीन खिलजी। The original fantasy tale depicts how Ratan Sen, the ruler of Chittor, married Padmavati. Padmavati को पद्मिनी बोला गया है। अ, इसका इस पर मूवी भी है, पद्मावत बोला जाता है। Following an epic quest and how their union was challenged when Alauddin Khalji, the Sultan of Delhi, also fascinated by the tales of beauty, invited Chittor. Alauddin Khalji क्या हुआ था, मतलब रानी जो, रानी जो थी पद्मावती, उनके प्यार में पड़ गया था। उसके बाद उन्होंने उसने अटैक किया था। इसके बारे में बहुत बड़ा स्टोरी है, आप लोग पद्मावत मूवी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो इसका फिर आ गए नेक्स्ट 59 नंबर को, which of the following was adopted by Alauddin Khalji as a regulation, uh, for his market control measures. Market control measure के लिए अलाउद्दीन खिलजी कौन से मतलब, आ, रेगुलेशन को अडॉप्ट करता था, देखेंगे। इसका ऑप्शन, ऑप्शन आपका 4 हो गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा D, fixing the prices of grain in mandi. उसने मार्केट सिस्टम में क्या किया था, सबसे पहली बार उसने, अ, मार्केट सिस्टम में जो प्राइस है उसको फिक्स किया था। इसका आंसर हो जाएगा fixing the prices of grain in the mandi. Mandi में जैसे हम बोलते हैं मार्केट, मंडी अभी बोलते हैं, ठीक है। तो और क्या आपका 60 नंबर आ गया। 60 नंबर हम देखेंगे क्या दिया हुआ है, which ruler introduce token currency. Token currency किसने इंट्रोड्यूस किया था, तो आपका आंसर सबको पता होगा, ये ऑप्शन नंबर बी होगा, Muhammad bin Tughlaq. According to Ferishta, Muhammad had adopted his idea of token currency from a Chinese custom of using paper money. तो वो चाइना से ये आइडिया को क्या कहता है उसने अडॉप्ट किया था। Muhammad Tughlaq instead of stamp, stamped paper struck a copper coin. तो स्टैम्प पेपर मतलब, अ, ये, मतलब instead of the stamped paper, हाँ, struck, struck a copper, copper coin भी यूज करता था। और उसने क्या किया था, टोकन करेंसी सबसे पहली बार यूज़ किया था, चाइना से आइडिया को अडॉप्ट किया था उसने। और इसको क्या बोला था, इसको क्या बोला था, मैड सुल्तान भी बोला जाता है। 61 नंबर, अ, वन नंबर क्या दिया हुआ है, where was the religious congregation called by Akbar held. तो रिलीजियस कॉन्ग्रेगेशन जो है जहाँ पे मतलब हर एक रिलीजन को, अ, प्रीस्ट को बुलाया जाता था, उस पर बात किया जाता था, उसका कौन थे, मतलब, अ, वैसे राजा कौन, किंग कौन थे, मतलब अकबर के द्वारा जो बुलाया जाता था वो अकबर थे, अकबर के द्वारा जो बुलाया जाता था वो कौन सी जगह पे बुलाया जाता था, वो जगह का नाम क्या था। तो इबादत खाना, द हाउस ऑफ वर्शिप, वहाँ पे हर एक धर्म हर एक रिलीजन के लोग आते थे, प्रीस्ट आते थे, वहाँ पे डिस्कशन होता था। The Ibadat Khana was a meeting house built in 1575 C by the Mughal emperor Akbar at the Fatehpur Sikri. कहाँ पे है ये? Fatehpur Sikri. To gather spiritual leaders of different religious grounds so as to conduct a discussion on the teachings of the respective religious leaders. ये रिस्पेक्टिव रिलीजियस लीडर्स के द्वारा क्या होता था, डिस्कशन होता था। तो इसको जाके आगे बनकर, आगे बनकर क्या करते थे, मतलब, अ, इसको डिस्कशन किया गया, ठीक है। अभी देखेंगे हम 62 नंबर।
62 नंबर में क्या देगा, who fought in the battle of Haldighati. Haldighati का जो बैटल है उसको किसने फॉट किया था? तो आपका आंसर हो जाएगा A, Akbar and Rana Pratap Singh. Rana Pratap Singh और अकबर के अंदर हुआ था। The battle of Haldighati was fought on 18 June 1576 between the Mewar forces led by the Maharana Pratap. Mewar का जो फोर्स था उसको महाराणा प्रताप ने लेड किया था। And the Mughal forces led by the Man Singh one of Amber, commander of Akbar. The Mughal, Mughals carried the day after inflicting significant casualties on Mewar forces, although they failed to capture Pratap, capture Pratap, who reluctantly retreated persuaded by his fellow commanders. तो क्या हुआ था बाद में जाके, मतलब, अ, बैटल ऑफ हल्दीघाटी जो है वो किसके अंदर हुआ था? अकबर और राणा प्रताप सिंह के अंदर हुआ था। इसको आपको याद रखना होगा। और, अ, राणा प्रताप सिंह कौन से, अ, मतलब, अ, अ, जगह के राजा थे उस टाइम पे? मेवाड़ फो-, मेवाड़ के थे, ठीक है, इसको भी आप लोग को याद रखना होगा। हम्म, और जो मुगल का जो फोर्स था वो किसने लीड किया था? मानसिंह के, मानसिंह ने लीड किया था। किसने? मानसिंह ने। तो why did Akbar preach Din Ilahi? तो दीन इलाही में जो है why did the Akbar preach, मतलब, अ, दीन इलाही को क्यों उन्होंने क्या प्रीच करते थे, मतलब कैसे देखते थे वो, हाँ मतलब कैसे मतलब दिखाया था दोनों को। तो आप सब आपका because he wanted to the famous religious preacher, because he wanted to convert the non Muslims, because he wanted to end wars and establish peace, because he wanted to unify his nobility coming from diverse religious group. तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा, मतलब उसका दीनी इलाही जो था उनका मेन मोटिव क्या था, क्यों वो प्रीच करते थे? तो आपका आंसर हो जाएगा डी, कि अकबर चाहता था उनका जो नोबल थे वो सब मिलकर रहना चाहिए। Akbar introduce Din Ilahi in 1582 C because he wanted to unify his nobility coming from diverse religious group. जो उनके पास जो काम करते थे, जो नोबल थे, तो वो अलग-अलग डाइवर्स ग्रुप से, रिलीजियस ग्रुप से आते थे, वो चाहते थे कि सब मिलके रहना चाहिए। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, आ, दीनी इलाही रिलीजन को एस्टेब्लिश किया। His idea was to combine Islam and Hinduism into the faith. Islam और हिंदुइज्म को फेथ करना उनका एक आइडिया था। This is also most important step what was given by the, what was taken by the Akbar. But also to add aspect of the Christianity, Zoroastrianism and Jainism. Akbar took a deep personal interest in religious matters and concluded that no single religion could claim the monopoly of truth. वो बोलते थे कोई भी रिलीजन आके मोनोपोली ट्रूथ नहीं कर पाएगा, हर एक रिलीजन को यहाँ पे क्या करेगा, सम्मान मिलेगा। हिंदू और मुस्लिम, मुस्लिम जो रिलीजन है उनको एक फेथ में उन्होंने बांटा था। देखेंगे आपका 64 नंबर क्या दिया, what did the term Jat and Sawar in Mansabdari system imply. कौन से टर्म को जाट और मनसबदार में उन्होंने क्या किया था, डिस्कस किया था। ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। Jat mean personal pay and status of noble and Sawar mean number of horses men in noble was expected to entertain. मतलब, अ, सवा-, सवार बोलते हैं, आपको पता होगा हिंदी में सवार करना मतलब हम बैठ के सवार करके जाना, तो उसको क्या होता था, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा, denote the rank in the administration. मैंने सवार का इधर थोड़ा गलत लिख दिया है, आपको देखना होगा। और क्या जाट हम बोलेंगे, मतलब denote the salary of the mansabdar. सवार का आपका जाट का मतलब दो ही हो सकता है। और क्या सवार का मतलब denote the number of cavalry man mansabdar had to maintain, mansabdar जो थे उसको मेंटेन करना होगा। 65 नंबर क्या है, Which dynasty was ruling in Golconda in eighteen sixteen hundred eighty seven? Sixteen hundred eighty seven में कौन से डायनेस्टी क्या होता है गोलकोंडा में उन्होंने मतलब डायनेस्टी किया था। देखेंगे हम इसका आंसर क्या हो जाएगा। आंसर नंबर बी हो जाएगा, यानी कुतुब शाही डायनेस्टी गोलकोंडा में 1687 में शासन कर रहे थे। The Qutb Shahi dynasty manage the Golconda Sultanate in South India from 1580 AD to 1687 AD. So the Qutb Shahi dynasty was ruling in Golconda in 1687। आपको याद रखना होगा कुतुब शाही जो थे वो क्या किया थे गोलकोंडा सुल्तानेट में साउथ इंडिया फ्रॉम 1518 से लेकर सोलह सौ सतासी तक शासन कर रहे थे। सो 1687 में किसने शासन किया, तो कुतुब शाही डायनेस्टी। तो आपका 66 नंबर आ गया और सिर्फ चार सवाल है, आप लोग को थोड़ा मतलब धैर्य रखना होगा, पेशेंस रखना होगा, क्योंकि ये जो सवाल है, ये जो डिस्कशन है, ये आपकी ज़िंदगी को बदलने वाला है। What is the important of 1757? और फिर सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये जो बैटल ऑफ प्लासी हुआ था ये बहुत इंपॉर्टेंट था। The battle of Plassey followed the subsequent plunder of Bengal was placed at the disposal of the English vast resources, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट था। आपका 67 नंबर आ गया, व्हाट इज सब्सिडियरी अलायंस? आपको पता होगा सब्सिडियरी अलायंस क्या है। The English East India Company will directly rule the state. इसका आंसर आपका ये हो जाएगा, subsidiary alliance was a treaty between the British East India Company and the Indian princely states which led to the loss of sovereignty of the Indian kingdoms to the English. तो इंग्लिश किंगडम का जो सब्सिडियरी अलायंस हुआ था वो क्या हुआ था, इंडियन किंगडम का बहुत लॉस हुआ था। तो इसमें क्या बताया गया, subsidiary alliance was a treaty between the British East India Company and the Indian princely states. तो आपका आंसर इसका क्या होगा, ये हो जाएगा, the English East India Company will directly rule the state, directly rule करता था उस टाइम पे। तो आपका क्या हुआ, 68 नंबर क्या दिया हुआ है देखेंगे, the permanent settlement gave land rights to which rural class. तो आपका इधर थोड़ा सेंटेंस में जो वर्ड है वो थोड़ा मतलब लग गया है, तो बनाने को थोड़ा तकलीफ होता है हम लोग को, तो आप लोग को थोड़ा क्या करना देखना पड़ेगा। तो 68 नंबर क्या है तो देखेंगे, इसका आंसर हो जाएगा ये, zamindar permanent settlement of Bengal by the East India Company under the Lord Cornwallis. किसने बनाया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस। कब बनाया था, इन 1793 में। आपका आंसर नंबर ये हो जाएगा, जमींदार के द्वारा हुआ था। जोतेदार क्या है, वेल्दी पीजेंट को हम जोतेदार बोलते हैं, आपको पता रखना होगा। और बरगादार क्या है, were people who cultivated the land of another person on condition of delivering a share of produce. तो बरगादार क्या होता है, जो मतलब बोलते हैं ना, मतलब किस, किसी अलग किसी के लैंड पे काम करना और उसको कुछ शेयर ऑफ लैंड देना। तो आपका डी क्या हुआ, रेत, रेत तो पता है, रेत और सिस्टम क्या है हमको पता है, जो लैंड क्या होगा डायरेक्टली पीजेंट के अंडर होगा। आपका 69 नंबर आ गया, why are the nationalist oppose to railways. Railways को क्यों अपोज करते थे उस टाइम पे, रेलवे जब बना 1853 में उसको अपोज करते थे नेशनलिस्ट। इसका आंसर हो जाएगा B, it help to promote the British industrial development. British के इंडस्ट्रियल को डेवलपमेंट करता था, ब्रिटिश के इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करता था, इसलिए हमारे यहाँ का जो नेशनलिस्ट थे उन्होंने क्या किया, इसको अपोज करना शुरू किया। However they were oppose to British control over the railways and the way it was being use to promote British industrial development and the expenses of Indian industry. फिर क्या है 70 number, this is the last question, क्योंकि हमारा जो 50 सवाल होने वाला है अभी। पहले जो 20 सवाल मैंने डिस्कशन किया था और पार्ट वन से लेकर फोर तक आप चैनल के अंदर जाके देख सकते हो वो क्या है, वो भी इंपॉर्टेंट है। वो 2016 का जो क्वेश्चन है वो भी एनालिसिस किया गया है। तो इसको भी मैंने बहुत मेहनत से बनाया है आप लोगों के लिए, बहुत सारे सोर्सेस को मैंने देखा है और उससे निकाल कर उसको, अ, लैपटॉप में टाइप करना पड़ता है, उसके बाद मैंने इसको आपके लिए बनाया है। This is also most important for the S S B history lecturer. So you have to keep patience and, uh, अपना जो माइंड है उसको खर्च करना है, देखना है कैसे क्या करना है आप लोगों को। तो क्या है, who wrote poverty and un British rule in India, हम सबको पता है Dadabhai Naoroji. Dadabhai Naoroji grand old man of India and M P of the British parliament. ये पहले एमपी थे मतलब इंडिया से जो ब्रिटिश पार्लियामेंट गए थे। Naoroji published poverty and un British rule in India and in 1901 में हुआ था। तो आप थोड़ा इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। This is also most important. Thank you everyone to see this video. और ये वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए, क्योंकि ये जो वीडियो है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है for the every aspirants of the SSB. Thank you everyone.